वेलकम टू ब्लैक बोर्ड आज के अपने इस वीडियो में हम क्लास 11 बाइलोजी के एक चैप्टर लोकोमोशन एंड मुवमेंट के बहुत ही इंपोर्टेंट MCQ को सॉल्ब करने जा रहे हैं और इस सीरीज का यह पहला लेक्चर होने वाला है जिसमें टॉपिक वाइज MCQ को ह हर टॉपिक का अलग-अलग होगा चलिए वीडियो को सुरुवात करते हैं पहला टॉपिक है टाइप्स ऑफ मुवमेंट जी है इसके कुछ MCQ सॉल्ब करेंगे फिर सेगंड टॉपिक को और मुव करें हम लोग पहला कॉश्चन है सम वॉलेंटरी मुवमेंट्स विच रिज लोकोमोशन कोई भी ऐसी गती जिसके कारण अस्थान में परिवर्तन होता है वो लोकोमोशन कहलाता है चलेगा दूसरा है विच अफ फॉलोइंग आर लोकोमोट्री मुवमेंट्स लोकोमोट्री मुवमेंट्स का एक्जामपल कौन कौन से है तो लोकोमोट्री मुवमेंट क्या होता है जिसके कारण अस्थान में परिवर्तन होता है पहला है वाकिक तो क्या टहलने से अस्थान में परिवर्तन होगा जी हाँ बिलकुल होगा दूसरा है रनिंग दोडने से भी अस्थान में परिवर्तन होगा तीसरा है स्विमिंग तेरने से भी अस्थान में परिवर मतलब किसी भी एनिमल्स का जो लोकोमोशन का मैथड है तरीका है वो बदलता है किसके कारण बदलता है कौन से चीज़ प्रभावित करती है पहला है habitat मतलब उनका आवाश दूसरा है दूसरा है habitat बाने उनका आवाश तीसरा है level of organization मतलब कि जो सारिक अस्तर है संगठन का अस्तर है वो चोथा है demand of situation तो इसका सही जवाब होगा option B और D मतलब जो habitats है उनका आवाश जो है वो और जो समय की मांग होती पर इस फितियों की मांग होती है वो उनके lokomotion के method को WBC are affected by कि micro phases and WBC जो होते हैं उनके amoeboid जो movement होती है amoeba जो गती होती है वो किसे प्रभावित होती है किससे प्रभावित होती है पहला है शीलिया दूसरा है फ्लैजिला तिसरा है pseudoshial और चौथा है pseudopodia इसका सही जवाब हो option D pseudopodia क्योंकि आपको पता है कि amoeba जो होता है उसमें जो पैर होता है वो कुटपाद हिंदी में कहता है उसको pseudopodia उसी को बोलता है जिसके कारण वो move भी कर पाता है और उसी से अपने भोजन को भी वो मतलब आराम से उसको consume कर पाता है तिसका answer option D हो जाएगा 5th question is pseudopodia is formed by pseudopodia का निर्मान किश्य होता है पहला है shrinkage of protoplast दूसरा है streaming of protoplast तीसरा है change in osmotic pressure और चौथा है streaming of protoplasm तो जिसका सही जवाब होगा streaming of protoplasm protoplasm का जो streaming है वो जो होता है उसके कारण pseudopodia बनता है 6th question है which of the following cytoskeletal elements are involved in amoebioid movements मतलब की कौन सा इस शारों में से amoebioid amoebioid गती में शामिल होता है पहला है micro filament दूसरा है micro tubules तीसरा है micro fibrils और जो last है बोथ A और C मतलब की micro filaments भी होगा और micro fibrils भी होगा तो इसका सही जवाब होगा micro filaments याद रखिए का बहुत important question है amoebioid गती में इसका critical role होता है 7th question है passes of ova through the female reproductive tract is facilitated by मतलब जो female reproductive tract है tract मतलब होता है कि जो एक tube होती है नली होती है तो जो महिलाओं का reproductive tract होता है उसमें जो ova मतलब जो अंडानू होता है उसका जो गती होता है वो कौन सी गती के example होता है पहला है ciliary moments, दूसरा है amoebioid moments, तीसरा है muscular moment और चौत है all of above जिसका सही आंसर होगा ciliary moments classroom में आपको discuss करके बताया गया था और इसके example भी लिखाया गया थे जैसे कि trachea में जो गती होती होती भोजन करते समय वो भी इसी का example है ciliary moments का और ova का movement होता है reproductive tract में यह भी इसी का example होता है अगला जो हमारा topic है muscles and a structure of contractile proteins यह बहुत ही important topic है इसके question को अब लोग टैकल करने ही कोशिश करने जा रहे हैं which of the following muscles are primarily involved in locomotory action and change of body posture मतलब कौन सा ऐसा muscle है जो गती करने में सहायक होता है जिससे अस्थान बदलता है चल फिर सकते हैं उसमें सहायक होता है और शरीर का जो posture होता है जैसे सेल्फियोर के लिए बनाते हैं न कभी यहां तैसे हो गया वैसे हो गया वैसे तो इन body posture में किसका स सही हो सबसे जादा होता है option है sclattal muscle दूसरा वैस्केरल मसल तिसरा है cardiac muscle और चौता है A और B मतलब कि sclattal और वैस्केरल दोनों होगा तो इसका सही जवाब होता है sclattal muscle जो कि जहां bones होती है bones से direct connect होती है और locomotion में इनका बहुत ही critical role होता है क्योंकि जो दूसरे है वैस्के personalized tissue होता है इसका सही जवाब option है sclattal muscle हो जाएगा ninth question है how many of the following features belong to sclattal muscle कि जो कंकाल muscles होती है कंकाली है जो पेशिया होती है उसका कौन सा है इसमें से feature उनका है striped appearance voluntary nature not under control of sheanness और चौता है primarily involved in locomotory actions सुनी अब बात ध्यान से stripped मतलब कि रेखित इनका structure होता है तो एकदम सही बात है stripped होते है voluntary nature एकदम इस पर आपका नियंत्रण होता है जैसे देखते हैं जीमोंवाल लोग कैसे जब चाहते हैं तब muscles को contract या फिर expand करना सुरू कर देते हैं तो voluntary control होता है not under cns control ये बात गलत है क्योंकि ये control में actually होता है और primarily involving locomotory actions ये भी सही है गती में काफी सहाइक होता है तो चार म muscle assist in the transportation of food through the digestive tract and gamete through the gametal tract मतलब जिससे होता है कि जो gametes होती है वो उससे flow करती है एक tube होता है उससे तो किस प्रकार की muscles इसमें help करती हैं पहला है sclattal muscle दूसरा है vascular muscle तूसरा है cardiac muscle चौता है A और B तो सुरिए sclattal muscle तो होता है जो bones से connect होता है तो obviously ये इसका सही जवाब नही होने वाला है cardiac muscle heart से connected है तो इसका क्या ही संबंद है जब भी बात करी जाएगी कि जो gametes है या फिर जो food है इससा कोई connection इससा नहीं है तो दूसरा option हमारे बसता है vascular muscle जी हाँ ये इसका सही जवाब है जिससे हम लोग smooth muscle भी कहते है चीकनी पेसी भी कहते है ये सही जवाब है क जहां पर vascular muscle आपको देखने को मिल सकता है यहां कुछ नाम लिखा गया जिससे elementary canal में जो भी हो gallbladder में हो bile duct में हो respiratory tract में हो ऐसे बहुत से एक्जामपल यहां दिये गए हैं इन सब को याद रखिएगा सभी जगह यह चीजे पाई जाती है vascular organs यह होए और यहां पे इसी ची तो सही जवाब होगा muscle fiber जियान रखिए muscle fiber muscle fiber से बनता है muscle bundle muscle bundle से पूरे muscle का निर्मान होता है तो anatomical unit कहों से हो गया muscle fiber हो गया अगला है sarcoplasmic reticulum is sarcoplasmic reticulum होता है क्या होता है तो functional unit of contractile muscle नहीं होगा contractile protein fibrils that makes up the muscle cell यह इसका सही जवाब है 12 का answer होगा option B 13 component of the thin filament of sarcomer R मतलब जो sarcomer के पतले वाले filament होते हैं उनका component कौन कौन सा होता है तो आपको याद है आपको मैंने बताया था कि दो तरीके के filament हो सकते है thin और thick मोते में myosin होता है जबकि पतले में actin, troponin और tropomyosin होता है यह notes आप पलट के देख सकते हैं आपको महा मिल जाता है तो thin में कौन कौन होते है Actane, Troponin and Tropomyosin और ठीक में कौन सा होता है तो Myosin होता है तो हमारा सही जबाब क्या होने वाला है थीन पुछा गया है तो थीन में आंसर D होगा Actane, Troponin and Tropomyosin चौदा नमर कोशन है Which one of the following is correct regarding the Troponin Troponin के बारे में कौन सा सही है पहला produces sliding movement to the microtubules Microtubules में एक फिसलने वाली जो गती होती है उत्पन करता है दूसरा Contents, Globular Head ये Globular मतलब गुलाकार होता है तो यहां जो Troponin होता है वो गुलाकार कुछ ऐसे सेप में रहता है बिलकुल अगला है Binds to CA plus 2 and produces sclateral muscle contraction कि ये जो होता है CA plus 2 से Bind करता है ये भी बात सही है मतलब हमको किसी एक कुछ चुनना था लेकिन गलती से यहां option में दो चीज़े आपको सही दिखाई जा रही है दोनों इसका सही जवाब है अब ये exam में question के हिसाब से change हो सकता है 15th question है Atipase enzyme of the muscle located on सबसे पहले atipase क्या होता है Atipase वो enzyme है जो atipase को breakdown करता है ये muscle में कहां पाई जाती है तो actinin, troponin, myosin और actin कहां पाई जाती है तो आप इस figure में यहां देख सकते हैं ये myosin का यहां पर diagram बनाया गया है और इस वाले हिस्से पर देखिएगा यहां पर लिखा है ATP OGS अस्तलत किस पर पाई जाते हैं myosin पर पाई जाते हैं इस तरीके से इसका हमारा सही आंसर क्या हुआ option C, myosin myosin इसका सही जवाब होगा 16th है functional unit of contractile system of a sterited muscle is called जो functional unit है वो क्या कहलाता है पहला है sarcomer, z-line, sarcosum, microfibril तो जी हां बिल्कुल सही, microfibril इसका सही जवाब होगा जो पतली पेसी होता है वो इसका सही आंसर होता है अगला question है 17th sarcomer is, क्या होता है sarcomer तो कह रहा है कि part between 2H line 2H रेखा के बीच का जगा अस्थान होता है अगला कह रहा है 2A रेखा के बीच का होता है दूसरा कह रहा है कि 2I bands के बीच का होता है और चोहता कह रहा है कि 2Z lines के बीच का होता है sarcomer तो बिल्कुल 2Z line के बीच का होता है diagram में आपको कुछ इस तरीके से safe बना के मैं आपको बताया था कुछ ऐसे safe बना हुआ था तो ये Z line है, इसके बीच सारकुमर का structure हमने बनाये था, जो कि आपको यहाँ भी देखने को मिल रहा है, तो Z line के बीच होते हैं, तो option क्या होगा, option D इसका सही जबाब होगा, 18 question है, इस सारकुमर is form by, प्रतेक सारकुमर की रचना होती है, अब 2 A band और 2 A band से, 2 A band और 1 A band से, 1 A band और 2 A band से, या 1 A band और 2 half A band से, अब देखो यहाँ धियां से, यह है आई band, यह वाला A band है, ठीक है, तो यह पूरा A band यहाँ से यहाँ आता है, लेकि सारकुमर में तो आधा ही आता है, और इधर भी आता है, मतलब eye bands हो है वो आधा है ठीक है लेकिन कितने बार आया है? दो बार आया है तो देखिए तो two half eye bands यहां दिख रहा है two half eye bands इसके अलावा जो ये वाला है ये पूरा यहां से यहां तक ये A band है तो कितने की ज़रौत है हमको एकी जरौत है, एक की तो one A band and two half आइबन इसका सही जवाब होगा, option D 18 का बिल्कुल सही आंसर होगा, इस डिग्राम में आप देख सकते हैं 19th question है, actin protein occurs in which of the two following forms, किन दो रूप में होता है पहला है, polymeric F actin and monomeric Z actin दूसरा है, monomeric F actin and polymeric Z actin the tail and head F actin, Z actin but not globular, ध्यान से देखिएगा polymeric मतलब polymer है और monomeric मतलब monomer एक की बात हो रही है तो G actin जो होता है, वो monomer होता है, जबकि F actin जो होता है, वो polymer होता है इसको आप अच्छे से याद है, कुछ ऐसे करके एक structure बनाया गया था, इस तरीके से फिर arrow देखे, ऐसे बहुत से structure इसमें मिलाक बनाया गया, तो यह G था और यह F था, actin में तो G वाला monomer था, देखो तो G वाला monomer था, और F वाला क्या था, polymer था तो option A इसका सही answer होने वाला है, 19th का answer, option A, polymeric F actin and monomeric Z actin अगला मारा topic है, mechanism of muscle contraction, इसके कुछ questions को भी देख लेते हैं, पहला question है, during muscle contraction, मतलब muscle जब contract करता है, सिखुडता है, तब क्या होता है, पहला chemical energy is changed to electrical energy, मतलब रशानिक उर्जा जो है, वो वैदूत उर्जाम बदलता है, दूसरा, mechanical energy is changed to chemical energy, मतलब यांतरिक उर्जा, रशानिक उर्जाम बदलता है, तीसरा, chemical energy is changed to physical energy, मतलब जो रशानिक उर्जा है, वो भौतिक उर्जाम बदलता है, आँछ चोता है, chemical energy is changed to mechanical energy, मतलब कि जो रसाइनिक उर्जा है, वो यांतरिक उर्जाम बदलता है, तो इसका सही जवाब option D होगा, क्योंकि जब muscle contract करता है, तो ATP break होत उर्जा बदल रहा है, किसमें आपको काम करने की छमता मिल रही है, आपके muscles के external energy मिल रहा है, तो mechanical energy, इसका मतलब सही जवाब होगा option D, chemical energy is changed to mechanical energy, जब muscle contract करता है, तो ये सही जवाब होता है, आज के इस lecture में total 20 question ही रहेंगे, I hope आपको ये प्रशंद आया होगा, बहुत जल्द इसके दूसरे पार्ट को भी हम आपको सामने ले के आएंगे, और साथ में इस chapter से पूछे गए, neat examination में जो previous question है, उसको भी discuss किया जाएगा, I hope आपको सब कुछ crystal clear हो गया होगा, thank you by watching, thank you very much.